हेलो एवरीवन, नमस्ते, कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आ जाइए रुचि, ये देखिए रुचि के लंबे लंबे बाल और रुचि करवा रही है haircut. इतने लंबे बाल है, अब देखते हैं बिफोर एंड आफ्टर। अभी ये लुक है, तो हम आए हैं मैट्रिक्स, वहाँ पर हम फटाफट से कटवाएंगे बाल और फिर मैं आपको बताऊंगी कि कैसे लग रही है रुचि।
रुचि के बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं और इसने कलर भी करवाया था अपने बालों में और स्मूथनिंग भी करवाई थी और वैसे भी इसके बाल स्ट्रेट है। और मैंने भी सोचा कि मैं भी cutting करवा लूँ क्योंकि मैंने खुद अपने बालों की cutting की थी, तो मैंने सोचा इस बार मैं पार्लर में cutting करवा लेती हूँ। तो सबसे पहले स्टेप था वॉशिंग का, तो वॉशिंग में मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आया। इतने अच्छे से दी हेयर वॉश कर रहे थे और मुझे इतना अच्छा लग रहा था सच में। और मतलब आप मेरी स्माइल देख सकते हो, मैं बेफालतू में स्माइल कर रही थी। और रुचि की cutting तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है। लास्ट में आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी, स्किप मत करना। और शैम्पू इतना ज़्यादा लगाते हैं, इतना अच्छा लगता है उस टाइम, इतना अच्छा फील होता है और मुझे भी काफ़ी अच्छा फील हो रहा था। और रुचि, रुचि को तो इतना अच्छा फील हो रहा था, ये बेचारी पहले इसने cutting करवाई, उसके बाद मेरा मन किया था cutting करवाने के लिए। और बाद में जब मैंने एडिटिंग की तो दोनों वीडियो को एक साथ जोड़ दिया, मर्ज कर लिया। और मैं इससे पूछ रही थी कि तुझे कैसा लग रहा है। एक्चुअली पार्लर में गाने होते हैं लगे हुए, तो मैं बाद में ही वॉइस ओवर दे रही हूँ और काफ़ी शैम्पू लगाते हैं तो इतना अच्छी फीलिंग आती है। अब रुचि से पूछते हैं कि उसको कैसा लग रहा है।
मॉडल बन गई तू ऐसे वानी।
मैंने भी वॉश तो कर लिए, अब बारी है पार्टीशन की। पार्टीशन हो रही है मेरे बालों की क्योंकि सबसे पहले पार्टीशन होती है, उसके बाद उसके अकॉर्डिंग cutting होती है। और ये रुचि के हेयर्स हैं और इसकी भी पार्टीशन हो रही है। और इसने बॉब कट करवाया और मैंने face according step cutting type करवाई मैंने, जो मेरे फेस पे सूट करे। और अब मैं हेयर ग्रो करने वाली हूँ अच्छे से, तो अब cutting शुरू हो गई है। और रुचि कह रही थी कि मुझे इतना डर लग रहा था क्योंकि मैंने बहुत, इसने बहुत ग्रो किए अपने बाल, बहुत बढ़ाया, इतनी केयर करती थी ये, तो इतनी लेंथ रखवाई है, बॉब कट करवा रही। बॉब कट में बहुत कम लेंथ रखवाते हैं, बट फिर भी इसने इतनी लेंथ रखवाई क्योंकि मुझे वो बोल, बोल रही थी कि मम्मा मुझे मार डालेंगे अगर मैंने ज़्यादा cutting करवाई। तो उसके बाद cutting के बाद अब हेयर ड्रायर, ड्रायर की बारी है, सुखाने की बारी है। और ये, ये करवा रही है स्ट्रेट क्योंकि बॉब cutting में छोटे छोटे कर्ल्स और स्ट्रेट बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और cutting बहुत अच्छी की भैया ने, मुझे तो बहुत अच्छी लग रही थी। लास्ट में आप फाइनल लुक देखना। मेरी भी cutting हो चुकी है और मैं कह रही थी कि मेरी तो बाल ही नहीं है इतने ज़्यादा, कितनी सी cutting है मेरी। एक्चुअली बहुत ज़्यादा पतले हेयर्स हैं और रुचि के तो हो गया सूख गए बाल और मेरे भी सूख गए, मेरे भी सुखा रहे हैं भैया। और मतलब इतना अच्छी फीलिंग आ रही थी मुझे, क्योंकि मैंने फ़र्स्ट टाइम पार्लर में cutting करवाई है और अब बारी है स्ट्रेटनिंग की, तो रुचि के तो स्ट्रेट हो रहे हैं बाल और लास्ट में स्ट्रेटनिंग के बाद तो मतलब बालों की और इसकी लुक चेंज हो गई थी और मेरे हो रहे हैं कर्ल, थोड़े मुझे फ्लफ़ी से हेयर्स चाहिए थे और थोड़ी वॉल्यूम चाहिए थी हेयर्स में, इसलिए मेरे कर्ल कर रहे हैं भैया। जब मेरे हेयर कर्ल होना शुरू हुए तो मुझे ऐसा लग रहा था पता नहीं कैसे करेंगे, क्योंकि हेयर ड्रायर से बहुत अच्छे भी होते हैं कर्ल, पर मैंने कभी करे नहीं है ना करवाए हैं। और रुचि का फाइनल लुक ये देखिए कितनी प्रिटी लग रही है ये। तो ये था फाइनल लुक। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा haircut हम दोनों का। और मैं तो कुछ ज़्यादा ही खुश थी, पता नहीं क्यों मैं इतनी खुश थी। और ये है हम दोनों, हम दोनों बहुत ज़्यादा प्रिटी लग रहे थे। और कमेंट सेक्शन में मैं तारीफ़ें बटोरना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप भी मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी हमारी cutting. एक के कर्ल हेयर्स है और एक के बिल्कुल स्ट्रेट है, बहुत ही अलग लुक आ रहा है।
मैंने cutting करवाई संजौली में, मैट्रिक्स में, तो आप भी अगर आना चाहो वहाँ पर तो आप आ सकते हो। पहले रुचि करवा रही थी, फिर मेरा भी मन कर गया और रुचि भी बहुत ज़्यादा प्रिटी लग रही है, ये देखिए। तो अब देखिए ज़रा, आपको पूरी वीडियो देखनी होगी, फिर उसके बाद लास्ट में आप कमेंट सेक्शन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा मेरा हेयर स्टाइल।
ये है मैट्रिक्स जहाँ पर हमने cutting करवाई और बहुत अच्छा सैलून है यहाँ पर, मुझे तो बहुत अच्छा लगा और काफ़ी अच्छी cutting करी इन्होंने। 400, 450 में हम दोनों की cutting करवा कर दी इन्होंने, मतलब 450 में मुझसे लिए और 450 रुचि से लिए। पप्पी के ढाबे के साथ ही है नीचे को स्टेयर्स, वहाँ पर आप जा सकते हैं और काफ़ी अच्छे आपको मतलब रिजल्ट्स भी मिलेंगे और काफ़ी अच्छा लगेगा आपको cutting करवा के।
माय गॉड, तो I hope आपको मेरा haircut अच्छा लगा होगा। अभी मैंने बन बनाया है, इसलिए मैंने बन बनाया है because मेरे बाल बहुत शॉर्ट हो चुके हैं। मेरे बाल बिल्कुल शोल्डर कट मैंने करवाया है, मैंने तो कुछ नहीं करवाया है, मैंने बोला चलो काट दो आप जैसे काटने आपने, क्योंकि मेरे बाल ग्रो हो रहे थे, धीरे धीरे ग्रो हो रहे थे, तो मैंने खुद कट किए थे। बट मैंने सोचा क्यों ना एक बार मैं अच्छे से पार्लर में जाके कट करवाऊँ, तो मैंने हेयर स्टाइलर से संजौली में मैंने आपके साथ शेयर किया, वो उधर से cutting करवाई मैंने। I hope आपने जो वीडियो में देखा अभी। तो आज मैं इस vlog का एंड कर रही हूँ क्योंकि मुझे टाइम ही नहीं लगता है कैमरा फेस करने का, और टाइम ही नहीं लगता है, होता है टाइम निकालना पड़ता है आपको, टाइम मैनेज करना पड़ता है और सबकी ये प्रॉब्लम्स है। तो मैं आपके सामने, आप मेरी प्रॉब्लम सुनने थोड़ी आते हो यहाँ पर कि मैं आपको अपनी प्रॉब्लम्स बताऊँ, मुझे ये है मुझे वो है। तो लेट्स
साइड, ठीक है, इसको साइड करते हैं। तो आई होप आपको जो ये cutting vlog है वो अच्छा लगा होगा। तो चलो ठीक है, thanks for watching, bye bye, take care. इसी तरह मुझसे प्यार मुझे प्यार करते रहिए। Thanks for watching, bye bye.